दोस्तों, मोगरा के पौधे में अगर आप दोबारा फ्लावरिंग ले लेना चाहते हैं, अगर आपके जैसे मोगरा के पौधे में एक बार फूल आ चुके हैं, उसके बाद दोबारा फ्लावरिंग नहीं ले पाएंगे जब तक इसमें कुछ काम नहीं करेंगे, क्योंकि जो मोगरा का पौधा है ये पूरी बरसात तक अच्छी फ्लावरिंग करता है, तो आप इसमें दोबारा फ्लावरिंग ले सकते हैं। तो मैं आपको उस वीडियो में सब बताऊंगा जिससे कि इसमें अच्छी फ्लावरिंग लेंगे आप और इसमें दोबारा कैसे फूल ले जाते हैं। तो उससे पहले आप अगर वीडियो में नए जुड़े हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, जो बरसात का समय है ये फ्लावरिंग के लिए बहुत अच्छा होता है। कई जो फूल होते हैं, जैसे देखिए ये मेरे गैलार्डिया का पौधा है, इसमें कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। ये मैंने चार पांच पौधे लगाए हैं गैलार्डिया के और इसमें फ्लावरिंग बहुत बढ़िया अच्छी मात्रा में हो रही है। और ये मेरा देखिए ऊपर, ये देखिए रेलिंग में, ये मेरे जो है अलमंडा का पौधा है। बरसात का जो मौसम होता है ये फूलों के लिए बहुत अच्छा होता है, क्योंकि इस समय जो बरसात होती है उसी में जितने कई प्रकार के जो कैल्शियम विटामिन जितने होते हैं पौधों के लिए वो सब पौधों को मिल जाते हैं। उसमें कोई खाद देने की ज़रूरत नहीं होती है बारिश में। अगर आप खाद देंगे भी तो वो सब बारिश की वजह से बह जाती है। तो उस प्रकार से देखिए ये, ये मेरे जो है कनेर का पौधा है, इसमें भी देखिए कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। ये मैंने कटिंग के थ्रू ग्रो करा था। अगर आप कैसे ग्रो करना चाहते हैं, अगर करते हैं कनेर का पौधा वो देखना चाहते हैं तो मैंने वीडियो बना रखा है इसका, कनेर का पौधा कैसे ग्रो करना है, तो आप मेरे चैनल में जाकर देख सकते हैं। तो आप मैं बताने जा रहा हूँ कि जो मोगरा का जो पौधा होता है उसमें कैसे अच्छी फ्लावरिंग ले, कैसे दोबारा फ्लावरिंग ले। दोस्तों, जो ये मोगरा का पौधा है ये सिंगल प्लेट वाला, देखिए कितने इसमें जो फूल खिलते हैं गुच्छों के रूप में खिलते हैं। ये देखिए मेरे अभी इसमें कलियां भी आ रही हैं कुछ ब्रांच में। ये मैंने यहाँ से कट करा था, ये देखिए ये कट करा, उसके बाद इसमें यहाँ पर से कट करा है, उसके बाद इसमें दो, दो ब्रांच यहाँ से निकल गई हैं जिसमें दोबारा फ्लावरिंग ले ली है। तो आप भी अगर मोगरा के पौधे में दोबारा फ्लावरिंग चाहते हैं तो इसकी कटिंग प्रूनिंग ज़रूर करें। जैसे ये फूल खिल गया है, ये देखिए यहाँ पर से अब ये फूल मुरझा गया है, तो इसको यहाँ से कट करेंगे। ज़्यादा हार्ड प्रूनिंग नहीं करनी है। यहाँ से अगर हम इसको कट कर देंगे तो यहाँ से दो ब्रांच आ जाएंगी। देखिए जैसे मैंने नीचे से कट करा था, ये देखिए यहाँ भी ये कट करा है तो यहाँ से दो ब्रांच आई हैं। ये दो ब्रांच आई हैं तो इसमें फूल खिल रहे हैं। तो हर जगह से मैंने इसको कट कर दिया था। ये अभी फ़िलहाल ये यहाँ से कट कर रखा, तो इसमें अभी नई ब्रांच आएंगी यहाँ से। देखिए इस प्रकार से इसमें दो ब्रांच आने लग गई हैं हल्की हल्की। तो दोबारा फ्लावरिंग के लिए आप इसमें अगर इसको प्रूनिंग करते रहें, छटाई करते रहें हल्की हल्की, जो फूल खिल गए उनको दोबारा फूल लेने के लिए उसको तोड़ते रहें, तो नई ब्रांच से जो फूल आते हैं तो अगर आप उसी ब्रांच से फूल लेना चाहेंगे तो ऐसा कभी होता नहीं है कोई भी फ्लावर प्लांट में। अगर आप उसमें फूल लेना चाहते हैं तो उसको कट करना ही पड़ेगा, क्योंकि जो नई ब्रांच आती है वहीं से फ्लावरिंग स्टार्ट होती है। तो इस प्रकार तो आप इसको एक प्रूनिंग कर दीजिए अच्छे से। उसके बाद जो इसमें खाद देनी है, मैं आपको खाद के बारे में बता रहा हूँ। उसके जो, क्योंकि अगर आप इसकी प्रूनिंग करेंगे तो इसको खाद पोषण की ज़रूरत होगी, तो उसके लिए आप इसमें खाद देंगे। उससे पहले आप जो ये मिट्टी होगी इसकी, देखिए मिट्टी, ये इसको थोड़ा सा ऐसे हटा लेंगे ऊपर ऊपर की, ज़्यादा गहराई तक नहीं करना है, क्योंकि हमने इसकी जब रिपोर्टिंग वगैरह करी थी तो अगर आपने भी पौधे की रिपोर्टिंग कर रखी है तो इसको ज़्यादा गहराई तक नहीं करना है, क्योंकि ये अभी इसमें ऊपर जो है जड़ें देखिए, ये ये जो बन रही हैं जड़ें, इन्हीं से पोषण मिलता है और इन्हीं से फ्लावरिंग अच्छी होती है। तो इसकी ज़्यादा गहराई तक गुड़ाई ना करें, हल्की गुड़ाई करें। उसके बाद देखिए मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, ये जो खाद है ये किचन वेस्ट से तैयार खाद है मेरी, इसमें सब मिक्स है, देखिए पत्ते वगैरह सब मिक्स हैं। ये जो सूखे पत्ते हैं इनको आप साइड करके जो खाद तैयार है इसको हल्का सा ऐसे इसमें डाल देंगे। इसमें ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं है अभी, क्योंकि इसमें मैंने कुछ टाइम से खाद डाली थी पहले, और इस समय जो बरसात हो रही है, बरसात में ही कई प्रकार के जो पौधों के लिए जो कई पोषक तत्व होते हैं बरसात में ही के पानी में ही होते हैं, तो इसमें ज़रूरत नहीं है। आप बारिश के पानी से इसमें अच्छी फ्लावरिंग हो जाएगी। आप हल्की हल्की जो मिट्टी ऊपर की जो निकाल रखी साइड की, उसको भरने के लिए इसमें थोड़ी सी खाद डाल सकते हैं। तो इस प्रकार से इसमें खाद डाल दीजिए। उसके बाद इसमें जो है इसको पूरे दिन की धूप दिखाएंगे। ये पौधा जो है पूरे दिन की धूप में रहना चाहिए, क्योंकि आजकल जब धूप होगी, बारिश की वजह से इसमें जो मॉइस्चर बने रहेगा और धूप भी इसको अगर अच्छी मिलेगी तो इसमें फ्लावरिंग अच्छी होगी। तो इस प्रकार से आप इसमें अच्छी फ्लावरिंग ले सकते हैं। तो मोगरा के जो पौधे के संबंध में मैंने कई वीडियो बना रखे हैं, आप मेरे चैनल में देख सकते हैं किस प्रकार से इसकी रिपोर्टिंग करनी है, किस प्रकार से इसको प्रूनिंग करनी है और किस प्रकार से इसकी इसमें खाद किस प्रकार से देनी है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा मोगरा के पौधे के उसमें दोबारा फ्लावरिंग कैसे ली जाए, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और आगे शेयर भी ज़रूर करें। धन्यवाद।